Hello friends, welcome to my channel enjoy gardening. Aglaonema plant एक ऐसा प्लांट होता है जो बहुत ही कॉस्टली आता है और बहुत ही खूबसूरत भी लगते हैं, लेकिन इनकी सबसे बड़ी कमी ये होती है कि बहुत अच्छे से ये ग्रो नहीं हो पाते हैं मिट्टी के अंदर। अक्सर लोगों के प्लांट जो है ख़राब हो जाते हैं, रूट रॉट हो जाता है, पत्तियां गल जाती हैं। मैं आपको एक तरीका बताऊंगी जिससे आप इसको सालों साल अपने घर में रख सकते हैं। पूरी केयर एंड टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये है पिंक एग्लोनिमा, इसको वैलेंटाइन एग्लोनिमा भी बोला जाता है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, लेकिन ये आप देख सकते हैं ना कि इसमें इसकी जो लीफ है वो गल रही है। इससे पहले कि ये और ज़्यादा मर जाए और सारी लीव्स इसकी ख़राब हो जाएं, मैं इसको बचाने का आपको तरीका बताऊंगी। सबसे पहले आपको इसको निकालना है मिट्टी में से। ये Coco peat में लगा हुआ है, देखिए, तो पॉट को थोड़ा सा ढीला करेंगे और इसको जेंटली निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से। अगर आप Gardening में एक्सपर्ट हैं तो आप इसके रूट्स टूट जाएँ तो भी आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये अपने आप प्रोपोगेट हो जाएगा पानी के अंदर बहुत अच्छे से। और अगर आप पहली बार इस तरह से कर रहे हैं तो रूट्स को डैमेज मत करिए। इसकी मिट्टी को हम अच्छे से इसमें से निकाल देंगे। मिट्टी बिल्कुल भी नहीं रखनी है, हमें मिट्टी का कोई काम ही नहीं है, क्योंकि हम इसको पानी में लगाने वाले हैं। तो सारी मिट्टी अच्छे से रिमूव कर दीजिए। और इसमें जो कुछ डेड लीव्स हैं, नीचे कुछ डेड और गली हुई ख़राब सी जो लीव्स हैं उनको भी अच्छे से निकाल दीजिए। देखिए आप, ये अगर आप कटिंग से भी इस तरह के एग्लोनिमा को लगा रहे हैं तो ये बहुत अच्छे से प्रोपोगेट कर जाता है, पानी में रूट्स डेवलप कर लेता है। अब इसको अच्छे से हम पानी में पहले धो लेंगे ताकि जो बची हुई इसकी जो मिट्टी है Coco peat में लगा हुआ था, इसका पॉटिंग मिक्स सॉइल वगैरह सब अच्छे से हट जाए। देखिए थोड़ी बहुत ये गली गली सी जो आपको दिख रहा है इस टाइम के ऊपर लीव्स, इसको हम रिमूव कर देंगे, वरना पानी में जाके क्या है ये सड़ जाएंगी और प्लांट ख़राब हो जाएगा। अगर आप कटिंग से लगा रहे हैं इसको तो आप, मैं आपको बता दूं कि स्टेम सहित ही आपको इसकी कटिंग लेनी है। दिख रही है ना आपको इसकी जो रिंग्स हैं, यहीं से इसकी रूट्स डेवलप होती हैं। तो आपको कटिंग ऐसी लेनी है जिसमें ये थोड़ा सा स्टेम का पोर्शन भी होना चाहिए, बहुत ऊपर से नहीं लेना है। ये जो आपको नीचे करड़ा करड़ा पोर्शन दिख रहा है ब्राउन ब्राउन, ये ज़रूर आपको कट करना है थोड़ा सा। यही वो पोर्शन होता है जहाँ से रूट्स भी निकलती हैं, लीव्स भी निकलती हैं। तो इस तरह से आप इसको, इस पार्ट को काट लीजिए आपके बड़े वाले प्लांट में से, और ऊपर से नहीं काटना है यहाँ से, वरना रूट्स नहीं डेवलप होंगी। अब कोई भी कंटेनर ले लीजिए। मैं यहाँ पे ये कांच का ग्लास ले रही हूँ जो मैं इसी काम में लेती हूँ हमेशा प्रोपगेशन के लिए, प्लांट को पानी में लगाने के लिए। आप इस तरह का कोई कॉफ़ी मग वगैरह भी ले सकते हैं। आपको प्रोपगेट करना है तो कोई भी चलेगा। अब आप लेंगे पानी, टैप वाटर ले सकते हैं या आरओ वाटर। अब इसमें हम मिलाएंगे थोड़ा सा seaweed fertilizer. इसकी वजह से एक तो प्लांट को जो है एक तो न्यूट्रिशन मिल जाएगा, क्योंकि इसमें सारे मिनरल्स होते हैं जो प्लांट को ग्रो करने के लिए ज़रूरी होते हैं। दूसरा, इससे अगर आपके इसमें कटिंग से आप लगा रहे हैं इस प्लांट को तो रूट्स भी जल्दी से निकल आ जाएंगी। तो ये मैंने दो ड्रॉप डाला है 500 ml पानी के अंदर seaweed fertilizer के। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको हम डाल देंगे उस कंटेनर में जिसमें हम इस प्लांट को ग्रो करने वाले हैं। आप एक साथ खूब सारा बना लीजिए अगर खूब सारी कटिंग लगा रहे हैं तो। अब ये जो हमारी कटिंग है या जो छोटा प्लांट है जिसे हम पानी में ग्रो करने वाले हैं, इसको इसमें डाल देंगे।
अब क्योंकि ये क्या होता है, स्टेबल नहीं हो पाता है, इधर उधर लूज़ होता है तो बाहर भी निकल सकता है, तो कुछ पेबल्स इसमें डाल दीजिए या सैंड डाल दीजिए, जो भी आपके पास घर में अवेलेबल हो। मेरे पास ये पॉलिश्ड मार्बल पेबल्स हैं जो मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किए थे, आपको चाहिए तो लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इससे क्या होगा, अब ये प्लांट बिल्कुल भी मूव नहीं करेगा। Aglaonema plants जो होते हैं मिट्टी से ज़्यादा पानी में बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं और कोई कंडीशन भी नहीं होती आपको कहाँ रखना है, बस हल्की सी ब्राइट लाइट में रख दीजिए। ये देखिए मैंने इस तरह से ये ग्रो कर रखा है Aglaonema plant, ये बहुत ही खूबसूरती से ग्रो हो रहा है। हल्का सा उजाले वाली जगह मैं रख देती हूँ जिसमें ये अच्छे से ग्रो हो रहा है, वरना क्या होता है आपको बार बार जगह चेंज करनी पड़ती है, इसको कंडीशन अच्छे से मिल रही है कि नहीं मिल रही है, कहाँ लग रहा है। ये देखिए मेरा प्लांट में कितने प्यारे वाइब्रेंट कलर्स आ रहे हैं, बिल्कुल भी एक लीफ भी इसकी अभी तक ख़राब नहीं हुई है और ये मैंने कम से कम एक साल भर से इसको लगा रखा है। ये देखिए कितनी बढ़िया से इसकी रूट्स ग्रो हो रही हैं। मैं इसको बहुत छोटा सा लेके आई थी नर्सरी से, इसी तरह से लगा हुआ, तब से मैं इसको मेंटेन करके रखा हुआ है इस प्लांट को। ये मैं लेके आई थी जब इसमें मात्र दो या तीन छोटी छोटी सी लीव्स थी और अब आप देखिए इसकी कंडीशन कितनी खूबसूरत है। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसको बाहर निकाल के इसकी रूट्स कितनी अच्छे से डेवलप हो गई हैं। ये इसी तरह के कुछ उसमें लगा हुआ आया था, ये हाइड्रोपोनिक प्लांट्स होते हैं, इसी तरह से लगे हुए आते हैं। एग्लोनिमा को इस तरह से पानी में लगाने से ये सालों साल चलते रहते हैं, ना गलने की समस्या, ना सड़ने की समस्या, कोई फंगल इन्फेक्शन नहीं होता, ना ही कोई मौसम का असर होता है कि सर्दी में इनकी ग्रोथ रुक जाएगी। ये सालों साल ऐसी बढ़िया से ग्रोथ करते रहते हैं। बस आपको क्या करना है, हर दस दिन के बाद एक बार जिस कंटेनर में आपने इनको ग्रो कर रखा है उस कंटेनर का पानी जो है निकाल दीजिए और कंटेनर को अच्छे से साफ़ कर दीजिए। बढ़िया से साबुन लगा के साफ़ कर दीजिए, क्योंकि जैसे हम मिट्टी में लगे हुए प्लांट्स की केयर करते हैं इन्फेक्शन वगैरह से, फंगल इन्फेक्शन की वजह से, तो अगर पानी इसमें भरा रहेगा तो डेफिनेटली फंगल इन्फेक्शन तो होगा ही। अगर आप केयर नहीं करेंगे तो थोड़ी बहुत तो देखिए केयर करनी पड़ेगी ना, चाहे पानी में लगाएं चाहे मिट्टी में लगाएं। हाँ, पर ये गारंटी है कि आपका प्लांट सालों साल चलता रहेगा। अगर आपने इसमें डेकोरेशन के लिए कुछ पेबल्स भी लगा रखे हैं तो उनको भी वॉश करना ज़रूरी है, तो इसीलिए अच्छे से इनको साफ़ कर लीजिए ताकि कोई चांस ना रहे फंगल इन्फेक्शन के। अब इस कंटेनर में हम पानी डाल देंगे वापस से वही seaweed fertilizer वाला पानी, ताकि प्लांट को हमेशा न्यूट्रिशन मिलता रहे और इससे कलर भी बहुत ही खूबसूरत आते हैं पत्तियों के और प्लांट को न्यूट्रिशन भी मिलता है। क्योंकि हम मिट्टी में जब लगाते हैं तो हम खाद डालते हैं उसमें। अब देखिए लेवल आपको इस तरह से रखना है पानी का हमेशा, ताकि इसकी रूट्स जो हैं डूबी रहें। तो मैं बात कर रही थी न्यूट्रिशन की, क्योंकि हम मिट्टी में खाद डालते हैं तो इस वाले प्लांट के लिए भी हमें न्यूट्रिशन चाहिए, वरना प्लांट की जो है ग्रोथ कैसे होगी, जैसा लेंगे वैसे ही रहेगा। तो देखिए मेरे प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी हो रही है, दो हाथ ऊपर जितना इसकी ग्रोथ हो चुकी है, जबकि मैं इसको तीन लीव्स का लेकर के आई थी। तो बस इस तरह से आप हमेशा दस दिन में एक बार पानी बदल दीजिए, seaweed fertilizer डाल दीजिए या हाई सॉरी हाइड्रोपोनिक fertilizer इसमें ऐड कर दीजिए। देखिए इस तरह से आप कोई एक ले सकते हैं पॉट, जो नर्सरी में आराम से मिल जाते हैं सस्ते सस्ते, और कोई कप ले लीजिए और आप इस तरह से कटिंग इसमें रखकर ग्रो कर सकते हैं। तो रूट्स जो है नीचे निकल के चली जाएंगी और ग्रो होती रहेंगी, जैसा नर्सरी में बने बनाए मिलते हैं, और प्लांट आपका हिलेगा भी नहीं बिल्कुल भी। प्लांट की अच्छी केयर के लिए जब ड्राई मौसम हो, गर्मी का मौसम हो, तो इस तरह से स्प्रे कर दीजिए तो प्लांट अच्छे से धुल जाते हैं, धूल मिट्टी साफ़ हो जाती है। और उसके बाद बहुत नरम कपड़े से इसकी पत्ती को नीचे से सपोर्ट दीजिए और ऊपर से साफ़ कर दीजिए, तो बिल्कुल आपको इतना साफ़ सुथरा और खूबसूरत प्लांट मिलेगा जैसे ये मेरा दिख रहा है आपको। मैं इसी तरह से केयर करती हूँ। अब मैं इसको रखती हूँ अपने लिविंग रूम में, ना आपको कोई हल्की सी लाइट देनी है इसको, ना कोई फिल्टर्ड सनलाइट देनी है, ये आराम से ऐसे ग्रो करता रहेगा। हाइड्रोपोनिक fertilizer अमेज़ोन पे अवेलेबल है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आपको चाहिए हो तो। ये seaweed fertilizer भी आप मंगा सकते हैं। तो अब इसी मेथड से अगर आपका प्लांट कोई सा भी एग्लोनिमा हो, चाहे स्नो वाइट हो, चाहे लिपस्टिक एग्लोनिमा हो, उसको आप इस तरह से ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी घना अगर आपका है और ऐसा लग रहा है आपको कि सर्दियों में नहीं चल पाएगा या गर्मियों में मर जाएगा, जैसा कि ये डेलिकेट प्लांट होते हैं, तो आप इस तरह से बड़े वाले प्लांट की कटिंग निकाल करके और इसके कई सारे प्लांट बना सकते हैं। और ये जो प्लांट होते हैं ना, इनको मौसम का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आराम से ग्रो होते ही रहते हैं ये। तो इस तरह से आप एग्लोनिमा का प्रोपगेशन भी कर सकते हैं। और अगर मिट्टी में आपका लगा हुआ है और आपको डर लगता है कि वो ख़राब हो जाएगा, उसके पत्ते गल रहे हैं, ख़राब हो रहे हैं और अब वो नहीं बचेगा, तो इंतज़ार बिल्कुल मत कीजिए प्लांट के मरने का या ख़राब होने का। उसको मिट्टी में से तुरंत निकालिए और इस तरह से पानी में लगा दीजिए। आपके लिविंग रूम और कहीं भी रखिए, उसकी खूबसूरती बढ़ाएगा। मेरी ये इन्फॉर्मेशन दूर दूर तक सबके साथ शेयर कीजिए ताकि सभी इस आ, मेरी जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए मेरे चैनल को। फिर मिलूँगी, बाय बाय।